आज मैं जो फोन आपको दिखाने वाला हूँ वो इस प्राइस ब्रैकेट का स्लीमेस्ट फोन माना जाएगा दोस्तों साथ ही साथ ये कर्व डिस्प्ले के साथ आता है पीछे के तरब से आपको वेगन लेधर फिनिस देखने को मिल जाती है और साथ ही साथ यहाँ पर से Dimensity 8020 का चिपसेट दिया जाता है ये जो फोन है ये Infinix के तरब से आपको मिलता है Infinix 030 5G और यहाँ पर से 12G वाला वेरियंट हमारे पास है इस फोन के अंदर हमें 4K 60fps का recording option मिलता है 50 Megapixel का AI front camera है जो की vlog कर सकते हो आप और पीछे के तरब से अभी आप सारे details आप देख सकते है हमने इसकी पूरी टेस्टिंग कर लिए है दोस्तो और आज के इस वीडियो में हम आपको सारी जानकारी बताएंगे लेकिन अगर आप इस चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब जरूर करना वीडियो अच्छा लगेगा लाइक जरूर करना तो चलो फोन को हम यहाँ पर से बॉक्स से निकाल करके देखते हैं कि किस तरीके से पैकिंग में मिला था तो इसको जैसी आप ओपन करोगे तो सबसे पहले तो आपको main unit देखने को मिल जाता है जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कुछ details मेंशन की गई है और यह जो है यह vegan leather finish के साथ मिलता है विसे दो colors और आएंगे तो वो आपको glass back panel के साथ दिये जाता है तो यह भी बहुत जादा अच्छा लगता है इसकी काफी अच्छी है खैरिस के लावा दोस्तों box के अंदर आपको same ejector pin मिल जाता है कुछ paperwork दिये गए है साथी साथ एक TPU case मिल जाता है जो कि transparent है और look wise तो इसकी काफी अच्छी लग रहे है खैरिस के लावा type A2 type C का cable मिलता है और एक 68 watt का charger भी दिया गया है और हमने phone को charge करके भी check किया था तो ये 50 minute के अंदर full charge हो जाता है और इसका भी testing हम आपको दूसरे वीडियो में करके दिखा देंगे तो phone के unboxing आपने देख लिया वैसे price and सारे offers details में आपको इसी वीडियो में बता दूँगा तो सबसे पहले start करते हैं दोस्तों इसके build quality को ले करके तो आप देख सकते हैं पीछे के तरब से आपको बहुत अच्छा finish देखने को मिलता है और ये जो variant हमारे पास है ये vegan leather के साथ हमें देखने को मिलता है दोस्तों इसकी build quality मुझे personally काफी अच्छी लगी और phone भी काफी जादा durable ऐसा नहीं है कि कहीं पर से भी यहाँ पर से मुणने का sign आ रहा है और in hand feel भी इसकी काफी अच्छी है चलो phone का अगर मैं आपको thickness बताओ तो ये 7.9 mm के thickness के साथ आता है और ये लगभग 180 gram के prox के weight segment में आपको देखने को मिलता है तो ये बहुत जादा हलका भी हो जाता है case भी अगर आप लगाते तो 205 gram के नीचे ही आपको इसका weight देखने को मिलता है and personally इस phone को मैंने अच्छे से testing किया है दोस्तों बहुत जादा अच्छा लगता है और थोड़ा broad भी है तो इसकी वज़़े से मतलब अगर आप video ये सब देखते हैं तो और अच्छे experience मिलेगा लागि display की बात हम थोड़े दिर में करते हैं खेर अगर इसके camera's की बात कर लेते हैं तो 108 megapixel का main camera है OIS के support के साथ 13 megapixel का आपको wide lens दिया जाता है और एक और sensor आपको दिया जाता है बाकि यहाँ पर से quad LED flash है यहाँ पर से सब कुछ mention किया गया है 5000 image की battery है, zero की branding आपको मिलती है left side के तरप से clean है और ये curve आपको दिख रहोगा नीचे के तरप से आपको यहाँ पर से sim tray मिलता है तो 2 sim card आप लगा सकते है हालकि यहाँ पर आप SD card नहीं लगा सकते है बट अच्छी बात यह है कि इसका जो base variant है वो 254 GB के storage के साथ आता है तो ये काफी कमाल की बात है खेर नीचे के तरप से आपको main microphone मिलेगा type C का port है और speaker के vents मिलेगा dual speaker दिये जाते हैं बाकि right side के तरप से power on off का key है volume up and down के key मिलेंगे उपर के तरप से secondary noise cancellation है और secondary speaker भी दिया गया है दोस्तो और यहाँ पर से powered by infinix mention किया गया है और front की बात करते हैं तो 50MP का selfie shooter आपको दिया जाता है दोस्तो bezels आप देख सकते हैं बहुत minimal है और अच्छी बात यह है कि front में आपको selfie flash भी दिया गया है इतने कम bezel होनी के बावजूद और front में ही आपको in display fingerprint scanner मिल जाता है तो look wise आपको यह phone कैसा लगा आप comment के मादे हम से हमें बता सकते है वैसे आपको एक छोड़ा सा comparison मैं दिखा देता हूँ Infinix का जो GT10 Pro अभी कुछ दिन पहले आया था यह phone बॉक्सी design के साथ आता था और इसके gripping बहुत जादा different है as compared to this यह काफी जादा पतला भी लगता है और in hand feel भी इसकी काफी अच्छी है वैसे हाँ यहाँ यहाँ पर से जो glass back panel वाला है वो different in hand feel आपको देगा यह vegan leather वाला है यह different in hand feel देता है और यह तो glass के साथ आता है यहाँ पर से दोस्तों आपको Gorilla Glass 5 का भी support मिल जाता है और अगर बात करते इसके refresh rate की तो 144Hz का refresh rate आपको दिया जाता है तो अगर आप इस phone के 144Hz के refresh rate पे use करोगे तो हर जगा आपको यह supported देखने को मिलेगा हमने हर एक अलग-अलग app में भी इसको test करके देखा था हलाकि यहाँ पर से smart switch का भी option मिल जाता है तो यह अपने according और content के according switch भी करता रहेगा तो कभी 60Hz पर चला जाएगा, कभी 144Hz पर तो यह switch वाला भी आपको यहाँ पर से option मिल जाता है और इस phone के display में दोस्तों आपको 10bit का भी option मिल जाता है in fact यहाँ पर voidvine L1 का certification है और YouTube पे आप HDR content consume कर सकते हैं तो display के मामले में यहाँ पर कोई भी compromise नहीं किया गया है और इसका जो glass back panel वाला जो variant है उसमें भी आपको gorilla glass पीछे के तरफ मिलता है यह तो vegan leather वाला है लेकिन यहाँ पर front में आपको दिया गया है उस वाले variant में आपको दोनों तरफ मिल जाएगा अब चलो बात करते हैं इसके camera के बारे में तो देखो triple camera आपको पीछे के तरफ से मिलता है 108MP का main camera with OIS है और front में आपको 50MP का selfie shooter मिल जाता है यहाँ पर से जो भी pictures हमने click किये दोस्तों आपको मैं दिखाना चाहूँगा वाई इसका dynamic range भी बहुत जादा अच्छा निकल के आ रहा है और जो detailing है शापने से definitely उस पर काम की गई है low light में भी हमने picture click किये थे यहाँ पर भी आप देख सकते है detailing अच्छा है हालकि हाँ कुछ-कुछ जगहों पर और जादा details हो सकता था इसके अलावा दोस्तों selfie shooter की बात करते हैं तो यह मुझे काफी अच्छा लगा दोस्तों यहाँ पर भी आप देख सकते है dynamic range काफी अच्छी निकल के आती है और जब हमने low light में भी test किया था तो result ठीक हमें देखने को मिले थे थोरा सा यहाँ पर से आपका skin को ज़्यादा soft कर देता है बड overall देखा जाए आपको डीटेलिंग अच्छी मिल जाती है अब चलो इसका camera interface की बात कर लेते हैं तो AI camera के अंदर आपको wide lens का भी option देखने को मिलता है more mode के अंदर आपको बहुत सारे option मिलते हैं like slow motion, time lapse, short video, dual video और भी बहुत सारे अलग-अलग options मिल जाते हैं pro mode का भी option यहीं पर से आपको दिया जाता है और यहाँ पर से दोस्तों जो video की बात हम कर रहे थे तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं इस 4K 60fps तक का option आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पर से stabilization भी आप चाहो तो अच्छे level पर कर सकते हैं आपको अगर ultimate video enhancement चाहिए थोड़ा सा अलग-अलग effect के साथ तो भी आप चाहो तो इसको use कर सकते हैं और stabilization का option यहाँ पर से आपको दिया जाता है इसके अलबा दोस्तो film mode भी आपको दिया जाता है film mode के अंदर बहुत सारे options है और यहाँ पर से दोस्तो google lens का option मिलता है और front camera को आप चाहो तो यहाँ पर से switch कर सकते है और यहाँ पर आप देख सकते है HDD mode भी आपको दिया गया और 4K 60fps का option यहाँ पर से आपको दिया जाता है इसके अलबा यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि AI camera का option आपको मिल जाता है इसके अलबा यहाँ पर से portrait mode मिल जाता है super night है और more mode में भी आप चाहो तो बहुत सारे अलग-अलग options को use कर सकते हैं तो इस phone का जो next USB है दोस्तो वह है इसका camera तो आपने features तो देख लिए आप चलो video samples हम आपको दिखाते हैं तो अभी जो आप sample देख पारें दोस्तो यह है Infinix 035G का front camera का sample 1080p पे हम record कर रहे हैं क्योंकि stabilization थोड़ा ज़्यादा better यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है audio basis से record हो रही है और साम का लग-भग 6 बजा है तो आप बता सकते हैं कि audio video कैसी आपको मिली है और अभी जो आप recording देख पारें यह है Infinix 035G के back camera का लिया हुआ sample focusing test मैंने किया बहुत जादा fast है जो कि आप देख सकते हैं और dynamic range भी काफी अच्छे से इसने capture किया है audio basis से record हो रही है आपको better idea लग गया होगा तो all in all अगर मैं आपको ना summarize करके बताओ तो हाँ इस phone का camera एक अच्छा promising features के साथ आता है definitely थोड़े मोडे minor tweaks के साथ और perfect हो सकता है जो कि software update के मादे हम से किया जा सकता है but all in all इस phone में जो features आपको मिलते हैं like 4K 60fps front and back दोनों तरब से वो इसको बहुत जादा highlight कर रहा है दोस्तो अब अगर इसके performance की बात करते हैं तो इस phone में आपको मिलता है Dimensity 8020 का एक 5G processor और जब हमने geekbench score निकाले थे आप देख सकते हैं Android score भी 729,000 की उपर का निकल के आता है जो कि काफी जादा कमाल की बात है और हमने जब इसमें Call of Duty gameplay किया था दोस्तो मुझे तो काफी अच्छा experience मिला था screen बड़ा है, bezels कम है और जो response rate है यह सब भी बहुत जादा अच्छा निकल के आता है और जब हमने इसमें पूरा एक-दो match gameplay किया था तो जब हमने इसका hitting test किया था तो around 40 degree max यह touch कर रहा था जो कि मेरे हिसाब से acceptable है और जब आप इसमें BGMI gameplay करना चाते हैं तो 60 fps की उपर का आप gameplay expect कर सकते हैं देखो हमारे पास 12 GB वाला है उसके ही साफ से तो results काफी अच्छे निकल के आते हैं हलाके आप इसका 8 GB वाला variant भी खरीद सकते हैं और जहां तक रहे बाद day to day task के सब में RAM ये सबसे clean होता है या फी नहीं कोई भी आप तो ये आप देख सकते हैं बहुत या अच्छे से ये optimize किया गया है कोई भी problem हमें देखने को नहीं मिला था और RAM expand भी आप चाहो तो कर सकते हैं virtually तो हमारे पास 12 GB है तो हम up to 9 GB तक expand कर सकते हैं तो total 21 GB तक ये expand हो जाता है जहां तक रही बात storage की speed test की तो वो भी काफी अच्छा निकल गया था जो कि आप देख सकते हैं UFS 3.1 का storage type है और जब हमने इसमें CPU throttling test किया था तो आप देख सकते हैं graph थोड़ा कुछ इस तरीके का निकल किया रहा है जी हां यहां यहां पर थोड़ा मोड़ा throttle होता है लेकिन अगर आप बहुत जादा long session में gameplay करते हो तो साइड आपको ये results मिले बट overall day to day task हो गया या casual gaming ये सब हो गया वो सब चीजों में को भी problem यहां पर आपको नहीं होगा जहां तक रही बात दोस्तों software section की तो देखो इस phone में आपको out of the box android 13 मिल जाता है और साथी साथ ये xox पे run कर रहा है company ने बोला है कि एक साल का major android अपग्रेड आएगा और साथी साथ दो साल का आपको security updates मिल जाएंगे यहां पर से जब इस phone को हमने boot किया था तो आप देख सकते हैं definitely कुछ कुछ आपको pre-install application मिलेंगे हलाकि Infinix का जिस तरीके का back record अगर हम देखते हैं तो बहुत सारे bloatwares रहते थे वो इस case में यहां पर नहीं है और इन में से majority apps को आप चाहो तो uninstall भी कर सकते हैं आपके लिए यह bloatware है या फिने आप यूज करते हो या फिने बढ़ हाँ आप इसको चाहो तो uninstall कर सकते हैं और software में दोस्तों आपको बहुत सारे अलग-अलग options मिल जाते हैं like peak mode इसके अलावा game mode साथी साथ और भी options दिये गए हैं जिसको आप चाहो तो explore कर पाओगे तो software section में मुझे अगेन यहाँ पर कोई problem नहीं आया और इसके haptic feedback की बात करते भाई वो भी काफी अच्छा है और अगर आप कोई भी चीजों को clear यह सब करते हो तो चोटी-चोटी जो tweaks दिये गए हैं sound दिये गए है, notification यह सब वो मुझे काफी अच्छा लगा अब देखो इसके न network, calling and 5G को लेकर के बात कर लेते हैं तो जब हमने 5G speed test किया था, results काफी अच्छे निकल के आया थे 14 5G bands का support इस phone के अंदर आपको दिया जाता है और अगर आप call recording करना चाहते हैं तो इनका खुद का dialer दिया गया है तो आप चुपके से भी call recording कर सकते हैं अब चलो बात कर लेते दोस्तों इसके security feature की तो यहाँ पर से आपको in display fingerprint scanner मिल जाता है और हमने यहाँ पर से scratch guard को भी apply कर दिया था उसके बाद भी आप देख सकते है result काफी अच्छा निकल के आया है मतलब काफी जादा fast है और front में जो आपको यहाँ पर से face unlock दिया गया है वो भी बहुत ही अच्छे से काम करता है जो कि आप देख सकते है इस phone में दोस्तों आपको dual speaker दिया जाता है साथ ही साथ यहाँ पर से DTS sound का भी option मिलता है और high-res audio का भी support आपको मिलता है पहले आप output सुन लो तो जी हाँ loudness तो काफी अच्छी आपको मिल जाती है बेस की quality यह सब भी अच्छी है हालकि यहाँ full volume में अगर आप इसको सुनते हो ना तो थोड़ा से यहाँ पर से ना vibration वाली effect आती है तो आप यह जो case दिया गया इसको लगा के रखना और ऐसे तो मैं आपको recommend नहीं करूँगा case ज़रूर लगाना क्योंकि हो सकता है कि इसका back panel थोड़ा सा गंदा हो जाए अब इस phone के battery and charging को ले करके बात करते हैं तो 5000 image की battery आपको मिल जाती है 68 watt का charger आपको box के अंदर दिया जाता है और यह phone जो full charge होता है तकरीबन 47 minute के अपराक हमने इसकी पूरी testing की है जो क्या आप चाहो तो i button पे click करके देख सकते हैं और जहां तक रही बात दोस्तों इस phone के battery backup को लेके तो आप अराम से one day plus का backup expect कर सकते हैं अब हाँ अगर आप 144 hertz पे use करोगे जादा gaming यह सब करोगे 5G network पे अगर आप use कर रहे है तो वो सब चीद depend कर जाएगा बट हाँ आराम से आपको 6 hours के around screen on time मिल सकता है हमने इसकी अच्छी से testing की है दो बार हमने इसको अभी तक charge भी कर लिया है तो उस हिसाब से हम आपको बता रहे हैं और इसके RAM को भी आप चाहों को expand कर सकते हैं हमारे पास 12GB वाला था तो हम 9GB तक expand कर सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तो इस phone के अंदर आपको FM radio का भी support मिल जाता है साथे साथ NFC का भी support आपको दिया जाता है दोस्तो इस phone के जो sensor है सारे useful sensors आपको देखने को मिल जाते हैं और ये IP53 rating के साथ आपको दिया जाता है तो मैंने आपको Infinix 035G के regarding सब कुछ बता दी आप देखो बात करते हैं इसके price, offer and variants के बारे में तो दो variants में आपको launch होता हुआ दिख जाएगा दोस्तो 8GB RAM, 256GB के साथ जहां तक रही बात दोस्तो pricing की बात करते हैं तो ये start होगा 239999 और higher वाला भी रिंट का भी price आप देख सकते हैं और जहां तक रही बात offer की तो वो सारे details भी आप चेक कर लो दोस्तो तो आप चोगो तो इसको flip card से prebook कर सकते हैं और देखो इस phone का अगर मैं आपको summary देदू तो देखो NFC है, IP53 की rating है इसके लावा दोस्तो gorilla glass का protection आपको मिलता है front में display यह सब भी काफी अच्छा है bezels आपको काफी कम मिलते हैं 4K 60fps आपको दोनों तरब दिया जाता है processor definitely promising features आपको provide कर रहा है और in fact यहाँ पर से update यह सब भी थोड़ा कम मिलेगा बट overall देखा जाए, experience आपको अच्छा दिया जाता है इस phone के साथ और in fact यहाँ पर से enhanced film इसकी काफी अच्छी है तो अगर आप एक ऐसा phone खोज रहे थे दोस्तों जो कि आपको 25,000 की नीचे देखने को मिल जाए तो I think this is a good option to have जहाँ पर आपको design काफी अर्ची देखने को मिल जाती है cameras इसके काफी promising features के साथ आपको मिलते है display में कोई भी compromise नहीं है तो again आप इसको definitely check कर सकते हैं इसका best buy link हम आपको description box में दे रहे हैं वहाँ से जाकर के आप bike कर लेना बाकी चलो इस वीडियो में इतना ही like, share and subscribe करके जाना so thanks a lot for watching